નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે વાત કરીશું ધોરણ આઠ અને વિષય હિન્દીના પાઠ નંબર પાંચ. સવાલ બાલમન કે જવાબ ડૉક્ટર કલામ કે. સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાયન પોથીનું સોલ્યુશન મેળવીશું. એ પહેલાં ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઇબ કરી લેવી. પ્રશ્ન નંબર એક, અ પ્રશ્નોं के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए। डॉक्टर कलाम की बचपन की किस घटना का वर्णन लिख का वर्णन लिखिए। तो कलाम जब पांचवी कक्षा में थे, उनके शिक्षक श्री शिव सुब्रमण्यम अय्यर विद्यार्थियों को बता रहे थे कि कोई पक्षी कैसे उड़ता है। वे विद्यार्थियों को रामेश्वर के समुद्र तट पर ले गए और वहां उन्होंने विद्यार्थियों को उड़ने की क्रिया का जीवंत उदाहरण बताया। डॉक्टर कलाम पर इस घटना का गहरा असर पड़ा, उससे उन्हें विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा मिली। डॉक्टर कलाम ने साहस की क्या परिभाषा बताई? डॉक्टर कलाम की दृष्टि में अपनी जान की परवाह किए बिना दूसरों को संकट से बचाना ही साहस है। भारत विकसित राष्ट्र है या विकासशील, स्पष्ट कीजिए। भारत विकासशील देश है और इसके अलावा भारत की बढ़ती जनसंख्या के कारण और बेरोजगारी होने के कारण भारत विकासशील देश है। भारत की अर्थव्यवस्था मुख्यतः कृषि पर आधारित रही है। देश की अर्थव्यवस्था को कृषि से हटकर उद्योग आधारित होने की जरूरत है, क्योंकि कृषि सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर रहती है, जो खुद बहुत अनिश्चित है। इस कारण की वजह से भारत विकासशील देश है। प्रश्न चौथा, हमारी राष्ट्रीय शक्ति कौन सी है, कैसे? भारत की जनसंख्या एक अरब से अधिक है, उनसे चौपन करोड़ लोग 25 वर्ष से कम आयु के हैं। ये युवा धन हमारी राष्ट्रीय शक्ति है। भारत देश की सबसे बड़ी चुनौती कौन सी है, क्यों? भारत को सन 2020 तक एक विकसित राष्ट्र के रूप में परिवर्तित करना और देश एक अरब से अधिक नागरिकों को चेहरे पर मुस्कान देखना, ये सबसे बड़ी चुनौती है। प्रश्न एक ब, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। डॉक्टर कलाम को विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा किससे और कैसे मिली? तो कलाम जब पांचवी कक्षा में थे तब उनके शिक्षक श्री शिव सुब्रमण्यम अय्यर विद्यार्थियों को बता रहे थे कि कोई पक्षी कैसे उड़ता है। वे विद्यार्थियों को रामेश्वर के समुद्र तट पर ले गए और वहां उन्होंने विद्यार्थियों को उड़ने की क्रिया का जीवंत उदाहरण बताया।
डॉक्टर कलाम पर इस घटना का गहरा असर पड़ा। उससे उन्हें विज्ञान बढ़ने की प्रेरणा मिली। इस प्रकार उन्हें शिक्षक श्री शिव सुब्रमण्यम अय्यर से इस घटना से विज्ञान बढ़ने की प्रेरणा मिली। डॉक्टर कलाम ने मातृभाषा का क्या महत्व समझाया? डॉक्टर कलाम ने माध्यमिक शिक्षा की पढ़ाई मातृभाषा में की थी। कॉलेज और आगे की शिक्षा में उनकी पढ़ाई का माध्यम अंग्रेजी भाषा थी। कलाम के विचार से कॉलेज की पढ़ाई भी मातृभाषा के माध्यम से होनी चाहिए। इसके कारण ये है कि विद्यार्थी अपनी मातृभाषा में ही सोचता है, इसीलिए मातृभाषा में ही अपनी बात आसानी से प्रकट कर सकता है। फिर भी विश्व के दूसरे देशों से संपर्क कायम करने के लिए वे अंग्रेजी का ज्ञान भी आवश्यक मानते थे। लक्ष्य प्राप्त करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए? आज हमारे देश में डॉक्टरों और इंजीनियरों की कमी नहीं है, कमी है अच्छे वैज्ञानिकों की। इसीलिए एक महान वैज्ञानिक बनकर देश का नाम रोशन करना, यही मेरे जीवन का लक्ष्य है। इसे पाने के लिए मैं अपने पाठ्यक्रम की विज्ञान की पुस्तकें बड़े ध्यान से पढ़ता हूँ। विज्ञान की अन्य पुस्तकें भी स्कूल पुस्तकालय से लाकर पढ़ता हूँ। मैं वैज्ञानिकों के जीवन पर लिखी पुस्तकें भी पढ़ता हूँ। घर पर मैं छोटे छोटे प्रयोग भी करता हूँ। प्रश्न नंबर चार, सेना में महिलाओं की बराबरी और शिक्षित नेता पर अपने विचार लिखिए। सहस्त्र सेनाओं में नियुक्त किए गए पुरुष और महिला के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। तीन सेनाओं में पर्याप्त महिला अधिकारी नियुक्त है। राष्ट्रीय रक्षा क्षमताओं में वृद्धि के लिए महिलाएं उच्च स्तरीय सामाजिक सेना बहुगुणक उपकरणों पर कार्य करके भी अपना सहयोग दे सकती है। इस प्रकार सेना में महिला की बराबरी होनी चाहिए। वर्तमान राजनीतिज्ञों को अपने कठिन परिश्रम, उत्कृष्टता और पारदर्शी कार्यों से मार्गदर्शक देना चाहिए। साथ ही गरीबी रेखा के नीचे रह रहे लगभग 26 करोड़ भारतीयों के उत्थान के लिए भी कार्य करना चाहिए। पढ़ने के बजाय देखा हुआ ज़्यादा याद रह जाता है। क्यों? देखे हुए दृश्य का चित्र ज्यों का त्यों मस्तिष्क में अंकित हो जाता है, लेकिन पढ़ने से केवल मन में काल्पनिक चित्र बनाया जाता है। कल्पना में वो सच्चाई नहीं होती जो हमारे यथार्थ में होती है। अंततः पढ़े हुए से ज़्यादा देखा हुआ बहुत ही अच्छे से याद होता है। प्रश्न दो, निम्नलिखित शब्दों का अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए। अड़चन तो अटकाव। सक्सेना जी हमेशा मेरे काम में अटकाव डालते हैं। वाक्य।
फिर आएगा आपदा तो मुसीबत। वाक्य बनेगा, अपनी जीत की परवाह किए बिना दूसरों मुसीबत से बचाना ही साहस है। प्रवासी तो मुसाफिर। वाक्य, कल बस स्टेशन पर बहुत सारे मुसाफिर थे। प्रयास तो प्रयत्न। हमेशा अपने काम में प्रयत्न करते रहना चाहिए। उत्थान तो विकासशील। भारत एक विकासशील देश है। ऋण तो कर्ज। राम ने इतना कर्ज किया है कि वो चुका नहीं पा रहा। प्रश्न द. ब। निम्नलिखित शब्द समूह के लिए उचित शब्द लिखिए। माँ की भाषा से संबंधित, मातृभाषा। राष्ट्र से संबंधित, राष्ट्रीय। भारत से संबंधित, भारतीय। राजनीति करने वाला राजनीतिज्ञ, शिल्प आधारित काम करने वाला दस्तकार, दूर तक देखने वाला दूरदर्शी, जिसके आर पार देखा जा सके पारदर्शक, समर या युद्ध से संबंधित सामरिक। प्रश्न नंबर तीन, हमारा राष्ट्र के विकास के लिए उनका योगदान लिखिए। किसान, वे भारत देश के रीढ़ की हड्डी के समान है। खाद्य फसलों और तिलहन का उत्पादन करते हैं। वे वाणिज्यिक फसलों के उत्पादक हैं। वे हमारे उद्योगों के लिए कुछ कच्चे माल का उत्पादन करते, इसीलिए वे हमारे राष्ट्र के जीवन रक्त है। मजदूर, एक मजदूर देश के निर्माण के बहुमूल्य भूमिका निभाता है और उसका देश के विकास में अहम योगदान होता है। किसी भी समाज, देश, संस्था और उद्योग के काम करने वाले श्रमिकों की अहम भूमिका होती है। मजदूरों के बिना किसी भी औद्योगिक ढांचे के खड़े होने की कल्पना नहीं की जा सकती। इसीलिए श्रमिकों का समाज में अपना ही एक स्थान है। सैनिक सीमा पर लड़ते वक्त उन्होंने अपने परिवारों के बारे में एक बार भी नहीं सोचा और हंसते हंसते अपने प्राणों का देश के ऊपर न्यौछावर कर दिया। शहीदों के परिवार में उसके बाद भी देश प्रेम का जज्बा कम नहीं हुआ। शहीद के बाद चाहे सैनिक का पुत्र हो या भाई, हर किसी के दिल में बस एक ही इच्छा है, सेना में भर्ती होकर देश की सेवा करना। शिक्षक, राष्ट्रीय एकता और अखंडता के बनाए रखना आज की आवश्यकता बन गई है। हमारे शिक्षक वर्ग, समाज नेताओं व राजनेताओं को उसमें पूर्ण योगदान देना चाहिए और संकीर्णता की भावना को त्याग देना चाहिए, तभी देश की अखंडता एवं एकता बनी रहेगी और खतरा दूर किया जा सकता है, क्योंकि आज संपूर्ण विश्व राष्ट्रीयता की भावना से प्रेरित है। महिलाएं, वर्तमान में महिलाएं समाज सेवा, राष्ट्र निर्माण और राष्ट्र उत्थान के अनेक कार्य में लगी है। महिलाओं ने अपनी कर्तव्य परायणता से ये सिद्ध किया है कि वे किसी भी स्तर पर पुरुषों से कम नहीं हैं, बल्कि उन्होंने तो राष्ट्र निर्माण में अपनी श्रेष्ठता का ही प्रदर्शित की है। मेरा यादगार घटना इस विषय पर 10-12 वाक्य में आपके जीवन के विशेष घटनाएं लिखिए। गर्मी की छुट्टियां थी, मैं अपने गांव गया था। गांव के पास नदी थी। मेरा बड़ा भाई अच्छा तैराक था। मैं भी नदी में तैरना चाहता था, लेकिन डरता था। मेरा भाई मुझे नदी किनारे ले गया और बातें करने लगा। इसी बीच उसने मुझे धक्का दिया और मैं नदी में जा गिरा। डूबने के डर से मेरे हाथ पांव चलने लगे और मैं किनारे तक आ गया। भाई ने कहा, डरते क्यों हो? इसी तरह पानी में हाथ पैर हिलाते रहो, डरो मत, डूबोगे नहीं। डूबने लगोगे तो मैं बचा लूंगा। बस फिर क्या था, मैं निडर होकर पानी में हाथ पैर हिलाता रहा एवं इधर से उधर और उधर से इधर चक्कर लगाता रहा। इसी दिन से मुझे तैरना आ गया। बचपन की वो घटना मैं कभी भूल नहीं सकता। रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखकर योग्य शीर्षक दीजिए। दीपू सुबह सुबह सैर करना जा रहा था। वो रेल लाइन के किनारे किनारे से जा रहा था। लड़के ने देखा कि एक जगह से रेल लाइन उखड़ गई। दीपू को पता था रेल लाइन उखड़ी होने के कारण रेल की दुर्घटना की आशंका हो सकती है। दीपू ने इस घटना का प्रयास किया, लेकिन वो छोटा होने के कारण अकेले ये सब नहीं कर सकता था। दीपू को सामने से रेल आते हुए दिखाई दे रही थी। दीपू ने उसे समय दिमाग लगाया। उसने लाल रंग की कमीज पहनी हुई थी। उसने निर्णय किया कि दीपू दिमाग लगाकर कमीज उतारकर अपनी लाल कमीज लहराने लगा। ये देखकर गाड़ी रुक गई। गाड़ी को रुकने के बाद दीपू ने सारी बात गार्ड को सारी जानकारी दी। इस प्रकार सभी यात्रियों की जान बच गई। गार्ड ने दीपू की तारीफ की। गार्ड ने सारी बात सरकार तक पहुंचाई और दीपू को इस बहादुरी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ। सीख, हमें जीवन में मुसीबत के समय दिमाग से काम लेना चाहिए और डरना नहीं चाहिए। सबकी मदद के लिए हमेशा आगे आना चाहिए। सर्वनाम पहचान कर लिखिए। मैं इस देश की शान बढ़ाऊंगा तो मैं। स्वच्छ बच्चे हमारे देश की संपत्ति हैं तो हमारे। तुम कब आओगे तो तुम। जैसा करोगे वैसा भरोगे तो वैसा। वह स्वयं इस संगीत की स्रोत थी तो वह। सर्वनाम का योग्य उपयोग करके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यह मेरी किताब है। सानिया ने तुम्हें बुलाया है। ये तुम्हारा भाई है। मैं वो नहीं जानता। लगता है मेरी ये बात अच्छी नहीं लगती। यह किसने किया?
नीचे दिए गए सार्वनामिक शब्दों का उपयोग करके वाक्य बनाइए। कौन? वहां कौन खड़ा है? जो तो जो तुम पढ़ाई लिखाई नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे। वे बड़े ही अच्छे लोग हैं, उन्हें अच्छे से समझाना होगा। स्वयं, मैं स्वयं पढ़ाई कर लूंगा। प्रश्न नंबर छह, निम्नलिखित परिच्छेद में उपयुक्त स्थान पर विराम चिन्ह लगाकर लिखिए। एक राजा को रास्ते में बूढ़ा किसान दिखाई दिया। राजा ने किसान से पूछा, बाबा आप क्या कर रहे हैं? बूढ़ा किसान बोला, महाराज मैं आम के पौधे लगा रहा हूँ। राजा बोला, बाबा तुम्हारी ये मेहनत को मेहनत तो बेकार है। बूढ़े किसान ने कहा, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। महाराज मैंने जो फल खाए उसके पेड़ मेरे बाप दादा ने लगाए थे। अब मैं जो पौधे लगा रहा हूँ उसके फल मेरे पोते पोतियां खाएंगे। किसान की सूझ से राजा खुश हुआ। अगर आपको देश के प्रधानमंत्री को साक्षात्कार या तो इंटरव्यू में के लिए भेजा जाए तो आप उनसे कौन कौन से सवाल पूछेंगे? सोचिए और सवाल हाँ लिखिए। सवाल व्यक्तिगत न होकर राष्ट्र के हित में होने चाहिए। सवाल एक, देश में सब संसाधन सुलभ होने पर भी अभी तक हम विकसित राष्ट्र की श्रेणी में क्यों नहीं आए हैं? सवाल दो, हमारे देश में गरीब और अमीर की बीच की खाई बढ़ती क्यों जा रही है? देश में महंगाई इतनी क्यों बढ़ी हुई है? विदेशी बैंकों में जमा काला धन भारत लाने में सरकार अक्षम क्यों है? किसानों के लिए आप कौन सी नई योजना लाएंगे? शिक्षा में हमारा देश अभी तक पिछड़ा हुआ क्यों है? युवाओं को रोजगार देने के लिए आपकी सरकार ने कौन से कदम उठाए? पानी की समस्या के लिए आपकी सरकार ने क्या योजना बनाई? નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ को માતૃભાષા में अनुવાદ કીજીએ. તો વિદ્યાર્થી મિત્રો, આપણે સીધો અહીં અનુવાદ જોઈશું. પરીક્ષાની પરંપરા પ્રાચીન સમયથી ચાલી આવે છે. જેમ જેમ પરીક્ષા એટલે કે ટેસ્ટ નજીક આવે છે તેમ તેમ હૃદયના ધબકારા ઝડપી થાય છે. તે દરેક બાબતમાં વ્યસ્ત છે. પરીક્ષાઓ આપણને દુશ્મન જેવી લાગે છે. સ્ટ્રેસના કારણે વિદ્યાર્થીઓને રાત્રે ઊંઘ નથી આવતી, હૃદય ખૂબ જ બેચેન રહે છે, ચિંતાઓ યથાવત છે. ઊંઘમાં દરેક સમયે નકલ અને પુસ્તકોના સપના આવતા રહે છે. અહીં હંમેશા એક ડર રહે છે કે કોઈ વિષયમાં કોઈ કમી ન રહે. વિદ્યાર્થી માનસિક તણાવમાં રહે. જેમની પાસે સંપૂર્ણ તૈયારી છે તેઓ તણાવ મુક્ત રહે છે. બાળકોને લાગે છે કે હું ઈચ્છું છું આ પરીક્ષાઓ વિના જીવન ખૂબ સરળ ને સુખી હોત. વિદ્યાર્થી મિત્રો, ત્યાર પછી આગળના પાઠ જે છે એનું સોલ્યુશન તમે મેળવવા માંગો છો તો અહીં આપેલી એન્ડ સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરી શકો છો.